पढ़ने वारे हैं दिनेशनल प्रोटीन्स के बारे में तो इसमें पढ़ते हैं तो इसमें पढ़ते हैं तो इसमें पढ़ते हैं तो असल में आप जानते हैं प्रोटीन्स के बारे में जिन वच्छन बाइमोलेकुस पढ़ा है तो प्रोटीन्स आपको सबसे बारे बात होने आपको नहीं समझ पाएंगे तो अब जो फोम्स होती है उनको तो आपको नहीं जानी है इधाल अभी पहले कि जो प्रोटीं के बारे में उसमें क्या सबना रहा है जो प्रोटीन्स के जो native state है यानी, जो उनका structure होता है उसमें कोई defact आजाना है यानी खराबी होता है जरुंकर का बीगड़ जाना कीं हमें कहलाता है Strength of 1989 Yourтомate When the stationary Tenemos changes गई जिस و dış वेती होता है जिसरें आपना function अच्छे से neतने कर बाते है उसे हम बोलते है denaturation of proteins अब इसमें क्या होता है इसमें आप दिख सकते हैं कि जैसे ही आपका जो डिनेचर इसका का कम सकते हैं क्या कंडिशन हो सकते हैं है अगर चेंच हो रहा है pH value में और अगर temperature में change हो रहा है यहाथ है तो उसे कि γूट होते हैं उपस्ट का फूट नेचर था वह बदल चुक तो यह हो था मैं इसको भी इसका connotation जो आप अगर आले जा होता है एंग अगर पास रो एंड बॉल एंग तेबड़ और एग को बालने के बाद आप देखते हैं कि उसका इग बालता है कैसे बदल जाता है गोंजाता है तो वह चैंजीज हो रहा है क्यों होदा गिव्रों इसे क्वेशिंट इस प्रोटीन होता है उसका इन डी नेच्वू जाता है है यॉस्ञसे हमें वह न हमें गारे में वह इंसना माली को ज जानसे है दया है च Почему होती है जब इनसान जल जाता है तो बहुत कम चांसे कि वह बच जाएगा और लगबग 7-8 दिन वह सर्वाइब करता है उसके बाद उसकी टैस हो जाती है ऐसा क्यों होता है इसका भी यह रीजन है कि जब हम जल जाते को बोड़ी तो बोड़ी के जल लेगे जब टेंपरिश्चर इतना हाई हो जाता है जिस विदर से जो प्रोटी इसे बोलते है इसे बुलते है रिवर्सिपल प्रोटीस तो जब टीनेसर ज़ाख जाता है जो इनसान की जल चुपाता आग में वो अपने आपको जाए सबबाइब नहीं कर पाता है और शीने साथ दिन में उसकी जाता हो जाती है ऐसा इसका बहुत बदा कारण होता है कि ज काफी रहेगा यह वारब NCRT से इसको जैसे पढ़ सकते हैं पर मैं आप कोश्च कर आपको बताने की काफी बच्चे को जीने से प्रोटीन क्या होते हैं सो आपको इसके बारे समझाए कोई भी आपको डाउट रहेगा तो आप कमेंट कर सकते हैं